एक बार स्वागत है आपका Face Foundation के इस ओनलाइन प्लेटफॉर्म में सो यह जो लेक्चर है इस पे हम लोग जेस्ट Joint Entrance Screening Test जो 2021 होने वाला है अप्रिल में उसके कुछ जो जेम से हटके जो टॉपिक्स है या उसके बात करेंगे आम लोग है तो इस इस लाइक क्रेश कोर्स है ना ओके सो इस लाइक क्रेश कोर्स के इस टैप का क्रेश कोर्स है मैं अभी बता रहा हूँ क्रेश कोर्स फोर जेस्ट है ना Joint Entrance Screening Test 2021 ओके सो इस इस क्रेश कोर्स फोर जेस्ट 2021 आपकी जो अप्रिल में एक्जाम होने वाली है जेस्ट 2021 उसके लिए क्रेश कोर्स है आपको इसके कुछ वेनिफिट बताते है ठीक है इस इस बहरी मुच सिमिलर टू है ना सिमिलर बहरी मुच सिमिलर टू आईटी जेम इस एक्जाम इस बहरी मुच सिमिलर टू आईटी जेम जेस्ट का जो एक्जाम है आईटी जेम के बहुत सिमिलर है है ना आईटी जेम के बहुत जादा ही सिमिलर है समझ पार है ना और आईटी जेम के सिमिलर है मतलब कहने का यह मतलब है कि अगर किसी का jam में नहीं होता है अगर किसी का jam खराब गया या किसी कारण वस कुछ हो गया गड़बर तो आप यकीन मानों आपके लिए दूसरा IT jam है jest दूसरा IT jam है jest this is second IT jam for your life भगवान ने आपको कहा कि आप अगर एक बार में IT jam फेल होगे तो दूबार IT jam दो and that is called jest that is called jest so mind it बहुत बच्चे इसको बहुत hard में लेते हैं hard में तो इसको लेना नहीं है jest IT jam का दूसरा रूप है क्या है IT jam का दूसरा रूप है बच्चों इसको इसको इदम दिल में बठा लो मेरा experience है कि jest क्या है IT jam का दूसरा रूप है and nothing else इसमें कोई rocket science नहीं बटा टेएफर थोड़ा सा मान सकते हैं लेकिन जेस्ट करदा ही rocket science नहीं है clear है सब कोई बात clear हो गया बिल्कुल अगर जेम में नहीं अगर जेम में किसी का नहीं हुआ 14 फर्वरी को तो अप्रेल में जो जेस्ट होने जा रहा है वह आपको भगवान ने दो मन्त का फिर से टाइंग दिया और का फिर से जेम दो इट इज सिमिलर टू जेम अलग क्या है जेम से वह अभी हाज हम बात करने वाले हैं और उसी के लिए क्रेश कोर्स लेके आये हैं कि अलग क्या करना है थोड़ा सा दो माईना में समझ पाने हुए थोड़ा सा दो माईना में क्या करना है जेस्ट oriented होके पड़ना है and nothing else यकीन मानों जेम से भी अच्छा आपको मैं अपना एक गांपल देता हूं मेरी जेम में ये मेरी जेम में थे 257 मानला 257 ये जेम में यार कितनी थी अभी एक चीज बड़ा मस्त बताता हूं 167 आप में से बहुतONG श्मूंच होंच रहे होंगे सर हो सेथ कbnिIST लेबल का त्यारी कर रहे होंगे तो मैं आपको बता दो कि मैं जेम लेबल का त्यारी कर रहा था उसमें भी मुझे confidence नहीं था कि मेरा rank 500, 600, 700, 800 भी आएगा उसमें भी मुझे 10% confidence नहीं था लेकिन हाँ मैं पढ़ता था मैं पढ़ता था और मेरे को विश्वास था कि सब होगा ठीक है ना जेस्ट औरियेंटेट होके पढ़ा भी था दो दिन मतलब पुरा हम लोग के समय तो फरवरी में ही सब कुछ हो गया था तो कुछ नहीं करना देखो यह क्या बता रहा है यह यह पताता है कि अगर आप जेम का पढ़ रहे हो तो जेस्ट उसका दूसरा रूप है मेरा जेम थोड़ा सा खराब गया था तो मेरे टीचर ने कहा था कि तरह जेस् है यह क्रेस कोर्सट लेकend में नहीं आता लेकिन इस बार क्या है कोविट 19 ने आपको ौध 2013 दिया है किसने कोविड क्रेस ने आपको golden अपको चुनीटी दिया है इस golden opportunity को छोड़ना मत अनड़ इर क्या होता था झा हमक की एक च clinics कर नेकscenes एक सप्ता बाद जेस्ट कह उतल तो एक सप्ता मेंग्रेश स्कॉर्स लाना पुसिबल नहीं एक सप्ता में आप क्या ही पढ़ा देंगा लेकिन इस बार किया है कि आपको लॉट आप टाइम मिल रहा है पुरे दो पॉजिटिव टाइम है बहुत पॉजिटिव टाइम है जिन लोग लाश्ट में बहुत बाद में शुरू किये थे या जो जैब बहुत पहले सबस्क्राइब इंटर में था तो लगता था भी इस ती हाट लगा नहीं विसे अभी सबस्क्राइब नहीं है बहुत सिंपल मैं मैं आपको बहुत ही सिंपल में पढ़ाऊंगा बहुत ही यूजफूल कॉंसेप्ट और ट्रेक दूंगा और प्रॉब्लम्स करवाऊंगा ठेक है अन्डट इस मोर देन अनप मतलब एक अच्छा बूस्टर की काम करेगा आपके लिए क्लिए रहे सब के लिए तो किसके बारे में सबको पता चल गया होगा जो भी नया टॉपिक है जेम में जेस्ट म आपको उम्मीद करता हूँ पता चल गया होगा ठीक है ना ओके चलो आगे बढ़ता है ठीक है तो आते हैं अपने सिलेबस में सबसे पहले जो सिलेबस में बात करूंगा हाला कि इस में कितने टॉपिक हैं वो मैं बात कर लिता हूँ दीख रहे हैं सबको ने दीख रहे हैं यहाँ पर ओके सो अब दीख रहा होगा जोईन्ट इंट्रांस स्क्रीनिंग टेस्ट सिलेबस तो अच्छा इसमें नया क्या क्या पढ़ना है ठीक है ना आज मैं लिखवा दे रहा हूँ सब मैंतेमेटिकल फिजिक्स इसमें जेम के अलावा आपको क्या पढ़ना है वह मैं बता दे रहा हूँ ठीक है इस्पेशल फंसन पढ़ना है क्या पढ़ना है इस्पेशल फंसन के अलावा क्या पढ़ना है कॉम्प्लेक्स अनलाइसिस मैं उन्ही टॉपिक का नाम लिख वा रहा हूँ जो जैम के अलावा आपको पढ़ना है यहाँ पे नया उसके बाद Fourier series and Fourier transform Fourier series आपने पढ़ा होगा तो मैं सिर्क Fourier transform लिख रहा हूँ हाना Fourier series आपने जैम में पढ़ रखा होगा उसके बाद है Laplace transform यह दो चीज आपने साइट जैम में syllabus में नहीं है नहीं पढ़ा होगा हाना उसके बाद है probability theory है तो यह मैं नहीं पढ़ा होगा probability theory मैं खुद नहीं पढ़ा तो आपको कैसे पढ़ाओ सो कोई चाता है इंट्रेस्टेट है तो पढ़ सकता है कभी कभार एकाद स्वाल आता है बाकि में यह सारा चीज पढ़ाओंगा special function, complex analysis, Fourier transform और Laplace transform ठेक है तो यह था हो यह mathematical physics दो नमबर में आता है classical mechanics दूसरा दो नमबर का syllabus क्या है classical mechanics इसमें नया क्या है jam क्या लवा ठीक है ना jam क्या लवा इसमें है generalized coordinates principle of list action क्या है generalized coordinates generalized coordinates and principle of principle of list action principle of list action उसके बाद है आपको परना langrangian and hamiltonian formulation of mechanics langrangian and hamiltonian formulation कैसे यह लोग बनता है ना formulation of mechanics यहल मतलब langrangian है और यह मतलब hamiltonian ठीक है symmetry and conservation lodge यह भी important topic है symmetry and conservation lodge ठीक है उसके बाद है आपके पास central force problem central force problem then है आपके पास कैपलर प्रोब्लम then है आपके पास कैपलर प्रोब्लम उसके बाद है small oscillation और relativity small oscillation यह हम पढ़ा चुके हैं यह topic है ना small oscillation and special theory of relativity special theory of relativity तो यह आप jam में पढ़ चुके हैं यह तो special oscillation पर हमने बहुत सरा question करवाया है जब मैं jam के classical mechanics करवा रहा था special oscillation और special theory of relativity आपने जो jam में पढ़ा है वह ही पढ़ना है तो यह दो को मैं कट करता हूँ बाकी कैपलर प्रोब्लम में बहुत लोगों ने पढ़ा होगा लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर करवाऊंगा तो यह सारा चीज मैं यहाँ पर करवाने वाला हम कबर जेस्ट के लिए नया है बाकी जो है वो jam का है मैं आपको syllabus भी send कर दूँगा अच्छा देखो मज़िदार बार कि jam का भी सारा चीज नहीं पढ़ना है jam का कुछ कुछ छटा हुआ चीज ही यहाँ पर पढ़ना है तो आप बिल्कुल syllabus देखके ही जेस्ट के लिए पढ़ना है मतलब jam के कुछ कुछ टॉपिक पढ़ने है और यह सब कुछ कुछ टॉपिक जो अलग पढ़ने है जो में सी के हैं जो नेट गेट के सिलेबस के हैं उनको मैं कवर करूँगा सिर्फ तो यह पार्ट वन पार्ट टू हो गया इसको अप्तिक्स तो देखते हैं कि उसमें क्या एक्स्टर है क्या निए हें जो अपने को पढ़ना है jam के ठीक हम के ना कि इसका स्लेबस बहुत छुटा है कि ऐलेक्ट्रो में एक्निक्टिज में अन्ड आप्टिक्स और जितना अभी में लिखवा रहा हूँ ये सब बहुत आसान चीज है कोई हाड और फास्ट रोकेट सैंस नहीं एक दम बिल्कुल आपको समझ मैं आएगा बस जितना करवाएंगे उतना कर लीजेगा इंटरवी भी आरामस निकल जाएगा मैं इंटरवी के लिए भी आपको एक्जाम के मेरे साथ ठीक है एलेक्ट्रो मैगनेटिजम एलेक्ट्रो मैगनेटिजम एंड ऑप्टिक्स थर्ड जो सिलेबस का पार्ट है वो यह है इसमें नया क्या परना है वो मैं आपको बताता हूं ठीक है फिल्द्स इन कंडक्टिंग ओके सो फरादेज लौ एंड टाइम फिर भी बहुत लोग इसको नहीं पढ़ पाते हैं जहां तक मुझे अनुभव है तो मैं करवा दूँगा फिर टॉपिक मैं करवाओंगा यह टॉपिक मैं करवाओंगा दैन वे विल मूब टुद्स इस्प्लेस्मेंट करेंट displacement current displacement current and then Maxwell's equations Maxwell's equations Maxwell's equation energy and momentum of electromagnetic wave energy and momentum of electromagnetic EM waves then आपको electromagnetic fields है sorry वह हो गया है और आपको क्या पढ़ना है नहीं आप reflection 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 यह साथ पढ़ते हैं लोग जयाम में हालागी स्हेंप स्लेबस में पता हैं लोग पढ़ते हैं कि नहीं reflection and reflection उसके बाहद आपको पढ़ना सारा का सारा जयाम में पढ़ चुके हैं उसको में नहीं करवाऊंगा डिफ्रेक्शन इंटर्फरेंस पोल रहा इसन है तो मैं पढ़वा चुका हूं उसका वीडियो देख सकते हैं ठीक है यह यह एक्सट्रा है यह मैं करवाने वाला हूं ठीक है यह एक्सट्रा पार्ट है हलाकि जैम में यह लोग पर लेता है reflexor and reflection हना तो यह भी टापिक छोडे तो चले गा लेकिन मैं बता दोंगा ठीक है इतना मैं cover नया पड़ाउंगा, Orbital and Spin muscular Mumenta ठेका ना, Hydrogen atom, पहले मैं reacts हैंगा साथ जैयम में नहीं है दूसरा, Hydrogen atom के बाद Orbital and Spin Angular momentum पड़ाउंगा मेंनित, 3rd में मैं पड़ाउंगा आपको Addison of Angular Mumenta adaptation of angular moment then matrix formulation of quantum theory कैसे लिखते हैं है matrix form में matrix formulation of quantum mechanics then initary transformation hermission operator ये तो आप पढ़चोगे है varitional principle पढ़ाऊंगा क्या है variational principle बहुत important है इस पे सवाल इस बार आया भी था एक line का एक definition है ट्रिक है उस पे question आती रहता है न फिर पढ़ाओंगा time independent perturbation theory time independent perturbation theory PT है न हलागे time dependent perturbation theory भी याँ पे दे रखा है लेकिन मैं वो नहीं पढ़ाओंगा आपको सिर्फ अभी क्या पढ़ाओंगा time independent perturbation theory भी पढ़ाओंगा ठीक है तो यह टॉपिक में quantum mechanics में आपको पढ़ाने वाला हूँ clear है सो चलिए screenshot ले लिजे जल्दी से ले लिए सबने ओके आगे बढ़ता है last दो टॉपिक बचा है electronics thermo and aesthetics clear है चलिए screenshot ले लो इलेक्ट्रोनिक्स में तो सारा का सारा इटी जैम का है ठीक है तो उस पर कुछ भी तीर मारने का जोवरत है नहीं ओके इस पर कुछ भी नया नहीं करने का state mac पूरा thermo dynamics जैम का है बस statistical mechanics है जो next topic है कितना नंबर 5 नंबर में है thermo and statistical mechanics ठीक है state mechanics तो इस पर नया क्या पढ़ना है नया आपको पढ़ना है इंसेंबल डिफ्रेंट टाइप्स आप इंसेंबल्स पढ़ने आपको पार्टिसन फंसन पढ़ने है आपको क्या होता है पार्टिसन फंसन फिर आपको classical ideal गेस पढ़ना है उसका operation करेंगे है ना classical ideal गेस का through statistical mechanics फिर आपको हार्मोनिक उसिलेटर बढ़ाएंगे हार्मोनिक उसिलेटर का operation करेंगे और देखेंगे result जो thermodynamics में आता है वही आ रहाए कि नहीं अना statistical mechanics से फिर आ जाता है classical and quantum aesthetics क्वांटम इस्टेटिक्स में अपने को पढ़ना है सिर फर्मी एंड बॉस गेसेस ठीक है फिर पढ़ना है अपने को black body radiation सायद आपने पढ़ रखा होगा लेकिन यहां पर थोड़ा अलग द्रिश्टिकोंग से आपको पढ़ाए जाएगा and statistics of paramagnetism बहुत इंपोर्टेंट है जेस्ट वालों का फेवरेट है ना statistics of paramagnetism वो उनका फेवरेट टॉपिक है इस्टेटिक्स of paramagnetism ठीक है इस्टेटिक्स of paramagnetism तो यह सारी चीज नया है जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ क्लियर है चलो आते हैं 6 नंबर पे और 6 नंबर लास्ट है और यह है electronics ठीक है ना electronics में आपको क्या पढ़ना है basics of semiconductor, pn junction, diode, transistor, lcr circuit, rectifier, amplifiers, active filter and oscillator तो नया क्या है एक तो rectifier है जो लोग सायद jam में नहीं पढ़ते हैं कुछ लोग चानला को लोग पढ़ लेते हैं active filter क्या है वो बताऊंगा उसके बाद oscillator बताऊंगा एक अलागे jam में इसको लोग पढ़ते हैं basics of opm's and their applications, basic of digital electronics यह सवाब पढ़ चुके है jam में ठीक है तो यह थोड़ा सा हलका सा topic so this is all about the new ठीक है ना इस screenshot ले लो यह सारा चीज में क्रेस कोर्स में जितना मैं लिखा extra topic उसको mostly मैं इस क्रेस कोर्स में cover करूँगा ठीक है ना इन सारे topic को mostly मैं concept के थुरू formula के थुरू और कुछ problems के थुरू previous year मैं tackle करूँगा ठीक है ना तो चलिए screenshot ले ले लिजे आगे बढ़ते हैं पड़ा पड़ ठीक है शुरू करते हैं लेक्चर शुरू करते हैं पढ़ाना शुरू करते हैं ठीक है ना तो आज के लेक्चर में अपन बात करेंगे किसका बात करेंगे सबसे पहले अपन बात करेंगे किले इռ्लैक्ट्रो मैग्नेटिजम और ऑप्टिक्स सबसे सब्सके पहले रोगा से शुरू करेंगे पढ़ ना इसको खत्म कर लेते हैं फिर आगे बढ़ेंगे ठीक है न इलेट्रो मागनेटिजम और अप्टिक्स 1st heading is electromagnetism Electromagnetism and Optics यह जो टॉपिक है यह पाँचवान नमबर सिलिबस का पार्ट फाइब था नहीं इसको पहले खतम कर लेंगे फिर आएंगे नेक्स टॉपिक पे एक टॉपिक करके कभर करेंगे ठीक है तो इस पे नया क्या पढ़ना था सबसे पहले पढ़ना था फारडेज लो औं टाइम वेरिंग फिल्ड औन डिस्प्लेस्मेंट करेंट हाना तो गिब द भी आडिग फारडेज लो अच्छो लो इसको Maxwell's equation बगर आई तुमको पढ़ना है ना डिस्प्लेस्मेंट कराण Maxwell's equation ना उसके बाद है energy and momentum of electromagnetic fields, propagation of plane electromagnetic waves, चलो तो आते हैं, Friday's low and time bearing electric field ना, चलिए, तो सबसे पहले आते हैं इस पे किक करके स्लिवस पे, और फटा फट पढ़ते जाते हैं, ठीक है ना, देखते हैं क्या है, तो मैंने अपना knots ले लिया है, तकि आपको फटा फट हम पराते जाएं, अब electromagnetic waves क्या है, यह तो सबको मालूमी होगा, ठीक है ना, चलिए, तो सबसे पहले heading देते हैं, induced electric field, इसका कारण क्या है, तो चलिए, इसका बंदर में आते हैं, तो लिखे variable, magnetic field induces electric field, variable, magnetic field, variable magnetic field induces electric field, कैसे अभी मैं इसका पुरा कहानी बता देता हूँ, ठीक है ना, इसका पुरा मैं कहानी बता देता हूँ, कैसे इसा होता है, ठीक है, माल लिजे, कैसे, कैसे time varying magnetic field, electric field produce करता है, देखिए, इसका मतलब originating कहा से वहा थोड़ा सा मैं आपको history बताता हूँ मालने जे यहाँ पे एक loop है मालने जे यहाँ पे एक loop है ठेक है ना और इसी region में इस region में यहाँ पे मालने जे कि एक magnetic field है inside या इस region में एक magnetic field है inside जिसका rate of change है dby dt और यह समय के साथ increase कर रहा है इस region में एक magnetic field है cross का मतलब वो cross का मतलब inside है और वो क्या कर रहा है dby by dt positive quantity है plus dby by dt है मतलब उसका rate of change मतलब समय के साथ जो है वो बढ़ रहा है ठीक है ना dby by dt arrow उपर दे है मतलब magnetic field समय के साथ change हो रहा है और वो increase कर रहा है और direction है inside ठीक है तो आपको मालूम है कि direction अगर inside है और magnetic field बढ़ रहा है समय के साथ में तो land log क्या करता है कि यह जो coil है इसमें इस तरह से current induced होगा कि वो इस magnetic field का अपोज करेगा तो अगर अंदर की और बढ़ रहा है तो अपोज करने का मतलब क्या होता है कि इस तरह से हाँ पि electric field current और MAP induced होगा कि magnetic field वो बाहर की और generate करेगा तभी तो उसको अपोज करेगा क्योंकि बढ़ रहा है अगर घट रहा होता अंदर की और तो फिर उसको अपोज करता है मतलब वो अंदर की और ही बढ़ाने लगता magnetic field लेकिन अभी अंदर की और magnetic field बढ़ रहा है तो उसका अपोज करेगा मतलब वह बाहर की और magnetic field setup करेगा तो बाहर की और magnetic field setup करने के लिए हैना यह hand rule लगाओ right hand rule तो current किस तरह से लूप में इस inner loop में current किस तरह से बाहना चाहिए इस तरह से तब तो करेंट इसमें किस तरह से लूप में बहेगा anti-clockwise so that कि magnetic field बाहर के और इस अंदर की और जो बढ़ रहा तो time के साथ magnetic field उसको अभी अपोज करेगा clear है अगर यह घट रहा होता तो current फिर clockwise बाहता ताकि घटने का विरोध करता है जो घटना होता है उसका विरोध करता है अंदर की और घटता तो ठीर अंदर की और लगा कि उसको बढ़ाता तो घटने का विरोध मतलब बढ़ाना बाढ़ रहा है तो इसका विरोध घटाना तो अपोजिक डिरेक्शन में लगाएगा समझ पार है ना तो यह होता है लेंड इसका मतलब इस टाइम भीरिंग मैगनेटिक फिट के चलते हम लोग इतना तो पढ़े क्लास 12 में के एक इस क्वाईल में करेंट इंद्यूस्ट हो जाएगा अच्शा बेठा करेंट इंद्यूस्ट हो रहा है इसका मतलब करेंट अग तुम एक बात बताओ, electron इस direction में अगर move कर रहा है, तो यह किसके चलते move कर रहा होगा, जुरूर इसको कोई force लग रहा होगा, तो बताओ magnetic force क्या होता है, magnetic force क्या होता है, fm is equal to q into v cross b, यही होता है न, और electric field, यही होता है न, magnetic force, अब तुम हमको बताओ, initially electron को velocity कहां से आया, loop तो सांग था, एक time bearing magnetic field हमने setup किया, तो current बहना, induced current बहना शुरूबा, लेकिन induced current बहा होगा, electron के motion के चलते, तो electron initially motion में कैसे आया, initially average velocity of all the electrons should be 0, initial velocity 0 यह दो सब्रेस्ट में था न, तो initially तो कोई magnetic force नहीं लगा, इसका मतलब, magnetic force initially इस electron को नहीं घुमाया, तो कौन था भाई, कौन था, दुसरा force क्या हो सकता है, सबको मालूम है, दुसरा force ही हो सकता है, electric force जो charge into electric field होता है, तो इसका मतलब, अगर magnetic force नहीं लगा, क्योंकि average velocity initially सारा electron का 0 होता है, समझ पार है न, तो initially सब मान के चलते हैं कि उनका average velocity 0 है, तो magnetic force तो लगा नहीं, तो फिर कौन इनको घुमाया भाई, इस लुक में कौन घुमाया उनको, तो जरूर कोई electric force लग रहा होगा, और कोई electric force लग रहा होगा, इसका मतलब definitely कोई electric field लग रहा होगा, अच्छा इनका घुमने का motion इस डिरेक्शन में है, मतलब जरूर कोई force इस डिरेक्शन में लग रहा होगा, टेंजेंशियल डिरेक्शन में, जरूर कोई force, electric force टेंजेंशियल डिरेक्शन में लग रहा है, इसका मतलब जरूर कोई electric field tangential direction में, है कि नई, समझपा रहे हो न, ये clear or not, और आपको मालूम है कि अगर electron negatively charge है, तो electron अगर इस direction में motion कर रहा है, तो हमारा electric field किदर setup होगा, उसके just opposite direction में electric field के direction होगा, और force के direction होगा, तो जरूर, जरूर को electric field हमारा इस direction में काम कर रहा है, यानि कि जरूर कोई हमारा electric field इस direction में, इस तरह से tangential electric field यहां पे है, जो इन electrons को क्या कर रहा है, electric force लगा रहा है, और इनको क्या कर रहा है, घुमा रहा है, यानि कि electric field किस तरह से produce हिवा, circular electric field lines produce हो रहा है, दिजार्दा circular, इसके चलते बटा, इस time-varing magnetic field के चलते, इस time-varing magnetic field के चलते, इसका मतलब कहानी क्या निकला कि variable magnetic field time-varing magnetic field induces electric field, याने time-varing magnetic field बटा, क्या करता है, एक electric field जरूर induced करता है जिसके चलते एक electric force लगता है electron पे और वो लोग घुमनाई start करता है जिसके चलते ही induced current वाला concept आता है जो तुम class 12 में पढ़ा है चाहे यह घड़ रहा होता यह बढ़ रहा होता बस कहांनी उल्टा हो जाता फिल्ड लाइन्स का direction चेंज होता है और all things are change बट यह तो समझ गया कि either magnetic field समय के साथ घड़ रहा हो या बढ़ रहा हो यह induced current आता है वो induced electric field के चलते आता है क्योंकि average velocity इर दिसले 0 होता है तो magnetic force कारण ही नहीं होता है electron को भुमाने का सबको clear है यह interview को सवाल है यह इसलिए आपके जेस्ट का काम का नहीं है अभी तुम इस सिदा फर्मूला लिखा देता है इंटर्व्य में पूछता है ठेक है ना बार बार रेविजिन करते रहे है इसको फटाक से इतना पिक्चर को लिख लिए आप लोग फर्मूला पर आते हैं कि इसको सिदा से धी फर्मूला किया है ठीक है ना चलो चलो फटाक से पूरा कहानी समझवाएगा पूरा इलेक्ट्रो माइनेटिं इंडक्शन आप तुमको समझवाएगा जो भी पढ़ाने वाले नेट नेट और गेटी सब सब एक्जामी सब निकल जाएगा ठीक है ना समझ रहा है ना और कूछ एक्स्ट्रा आपको पढ़ना नहीं जीवन मे वाल क्या होगा तो चलो कैसे एसका फॉर्मुला वरिएबल माइनेटीक फुल यंडुसे इलेक्ट्रिक फिल तो इस इंडुस्ट्रिका फिल अपने एक्सप्रेसण नेकालना है ठीक है ना तो सब लोगपे मालीं में फिलाएग कितना होते है विड сравcz nats E dot DL, होता है ना, पोटेंशियल कितना होता है, स्थे माइनस यह इलेक्रिक फिंड, ओ ब waits T L होता है , तो पोटेंशियल ही E-MF के बर्याजबर होता पोटेंशियल किसके बराबर होता है, E-MF के बराबर होता है , तो चलो हुआ यहां पहलेG method is minus line integral यह लाइन इंटीग्राल है, closed loop पे e.dl, यह closed loop पे line integral है, is equal to minus d by dt of 5b को क्या लिख सकता है, तुमको मालूम है 5b किसके बचाबर होता है, surface integral over the closed loop b.ds, याद आया की नहीं, हाँ सरे याद आ रहा है, क्योंकि एलेक्टरिक फ्लक्स क्या होता है, e.ds, तो मैंनेटिक फ्लक्स, b.ds, तो d by dt, बतलब यह जो डिफरेंशियल कोफिसेंट होता है, d by dt, d by dx वर यह जो इंटीग्रल कोफिसेंट होता है, सब इंडेपेंडेंट हैक, दूसरे से, किसी को भी अंदर बाहर रख सकते है, जिन दो की में याद रखना, ठीक है न, और 5B को क्या लिख सकते है, ओके, this is b.ds, क्लेरे सबको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, इसको अंदर करो, अंदर करो, माइनस से माइनस कैंसिल, तो यह क्या बन किया बटा, लाइन इंटेग्राल, a.dl is equal to d by dt, बहुत लोग इसक न, तो ऐसा भी लिखता है, तो इससे आपको कोई confusion नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, क्लेर है न, समझ पार यह, तो this is the, this is the relation between induced electric field and time barrier, यह बता रहा है कि देखो कैसे rate of change of magnetic field b, t के साथ कैसे change होने पे electric field produce करता है, यही बता रहा है न, क्लेर है सबको, चलो, आप इस electric field expression करने, मुतलब इसका expression निकालने को सिस करते है, ठीक है न, यह तो formula होगी, आप देखो इससे expression कैसे निकालेंगे, daily life में numerical में इसको huge कैसे करेंगे, ठीक है न, तो expression, expression for induced electric field, ठीक है, एक example ही इसको माल लो, ठीक है, एक example माल लो, एकजामपल क्या माल लो, क्या माल लो, यह क और इस region में, एक magnetic field है, इस region में, inside magnetic field है, कितना, db by dt, जो समय के साथ, increase कर रहा है, हम माल ले है इस माइनिटिक फिल्ट के चलते हैं इस लूप के अंदर पॉइंट नमबर वान हमको खोजना है क्या इंडूस्ट इलेक्ट्रिक फिल्ट लेगें कहां पे केस नमबर वान मतलब मेरा गोसेण सर्फेस जब छोटा होगा ऑगा से तो चलिए गोसेण सर्फेस ले लीज़े ना याद रखना जस्ट के में याद रखना जस्ट क्या देगा magnitude of E और DL तो integral of DL बचिया सिर्फ is equal to याद रखना है स्प्रेकल सिमेट्री में dot खतम हो जाता है ठीक है इधर क्या देगा dby dt.ds है इधर क्या देगा dby dt.ds अच्छा देखो कुछ लोग क्या करता है न यह जो काम करता है इसको पोजिटीव लेकर चलते हैं यहाँ पर मानस कोrayNews गलत हो जाता है Oh ठीक है, इधर वोला माइनस सिर्प प्राणने दो, ठीक है, तो यह एक्स्प्रेशन है, के लिए रहे, तो अधर क्या हो जाएगा, माइनस का, माइनस, and db by dt.da है न, तो db by dt, अब फिर से देखो, यहाँ तो भेक्टर कोन है, एक माइनिटिक फिल्ड और एरिया भेक्टर, त db by dt हो गया बाहर, और इनके बीच का एंगल होता है, 180 और बचादा इंटेग्रल ds, तो माइनस माइनस क्या बन गया, प्लस, क्यों, क्योंकि लिकलो, नाइनिटिक फिल्ड और ds वेक्टर के बीच में, ठीटा कितना होता है, 180 डिग्री, ठीक है, इस फिरिकल सिमेट्री का dl, dl क्या होता है, क्योंकि electric fields associated है dl, मतलब ये Gaussian surface का length है, हमारा Gaussian surface का length है, small r की capital है, small r, क्योंकि r less than r पर निकाल रहे है, ये हमारा Gaussian surface है, तो अगर Gaussian surface का radius r है, तो उसका length total कितना होगा, 2 pi r उसका circumference, और इधर db by dt, और ये ds, ds का मतलब है, वो area थहाँ पे magnetic flux जहां तक है, ह हम electric field खोज रहे हैं, सिर्फ इस Gaussian region पे, इस Gaussian region पे मतलब है, ये ds इसी region का area होना चेह, हम इसी region के through flux खोज रहे हैं, तो इस region का area कितना होगा, ds is the not total area, this is the region, so r अगर इसका radius है, तो इसका कितना हो जाएगा, pi r square, अगर ये loop है, 3D में नहीं, अगर 2D में है, तो pi r square, अगर 3D में होता है, sphere वगर है, तो for pi r square हो जाता है, ठीक है न, समझ पार है हो, तो total हमारा इसका, जहां से हम flux खोज रहे हैं, उसका total surface area कितना है, pi r square है, clear है, so आप देखें, यहां से, pi से, pi cancel होगिया, एक r से, square cancel ह होगिया, यहां पर एक r बचा हुआ है, so magnitude of electric field is nothing but एक r, और इधर से 2 divided हो जागा, तो r by 2 and db by dt, clear है, so this is the electric field, induced expression for induced electric field for r less than r, अगर magnetic field कोई time का function दिया होता है, question में, like ऐसे, magnetic field मालो दिया होता, some constant be not t square z cap, ठीक है, क्या अगर तो इसको differentiate कर देते time की respect मोरी हो, put कर देते answer हो ज expression निकाल रहे है, case 1 हो गया, case 2, r less than r हो गया, अब मालो अगर होता, r greater than r, क्या होता, small r greater than r, for small r greater than capital r, तो आप क्या करते हैं, आपका तो यह region था, अब इससे बाहर आपको एक Gaussian surface लेना पड़ता है, कुछ इस तरह गा, चलिए थोड़ा diagram खराब मैं बना रहा हूं, माप कीज तो कुछ Gaussian surface ऐसे लेना पड़ता है, और इसका radius कितना माल लेते हैं, आप, small r माल लेते हैं, यह हमारा पूरा outside वाला आप Gaussian surface है, ठीक है, तो डियागराम अच्छा से बनाना तूम, तो उस दुरान क्या होता है, यह देखो, electric field, dl, dl हो जाता है, 2 pi r is equal to, यह तो dby dt आता, ठीक है, सब कहनी यहां तक सही था, ds, ds क्या है, वो हमारे area है, जहां तक हम flux खोज रहे हैं, अभी हम कहां तक flux खोज रहे हैं, पूरा outside अभी हमारा Gaussian surface है, तो पूरा outside तक हम flux खोजने कुशिस कर रहे हैं, पूरा entire इस region में खोजने कुशिस कर रहे हैं, लेकिन magnetic field जो है खले इस इसी region पर है, capital R वाला ही region पर है, तो अगर magnetic field अगर यहीं तक है, तो induced electric field का flux होगा, वो maximum यहीं तक हो सकता है, इस से बाहर होई नहीं सकता है, तो यह ds होगा ना, r greater than r के लिए, वो maximum क्या हो सकता है, capital R radius वाला जो इस पर होई तक हो सकता है, flux से बाहर flux मिले गा हैं नहीं, भ तो flux electric field का इस से बाहर कहां से मिलेगा, इसके अंधरी maximum मिल सकता है, तो भले हम लोग r greater than r का region में जा रहे है, electric field खोज रहे है, Gaussian surface मेरा बाहर तक है, उसका A to pi R ही होगा, है ना, क्योंकि Gaussian surface तो मेरा है, हम जहां तक मानेगा, वहां तक हम length लेंगे, लेकिन flux तुमारे हाथ में नहीं है, जहां तुम खोज, भले को नहीं दिली तक होज रहा है, लेकिन है तो उतर पर दिस तक ही, हाना, तो यहीं तक ही flux मिलने वाला है, ठीक है, तो यहां पर यह माइंड करना है, यहां पर यह वार जो एरिया होगा, वो पाई, capital R का square होगा, क्योंकि maximum flux यहीं तक है, यहां तक है कि नहीं, जिसे एर लेस देना होरी जहन रोड रिजन में, यहीं तक खुज रहे थे और यही तक फलक्स फुरा इंटर रिजन में तो यहां तक तो जरूरूर्द था इसलिए वही तक इसमें पाई RS ही ले लेनी है, लेकिन यहां पर खुज रहे पर आउड स आपके अच्छेक है तक लिए मिले का मैक्समूंग डिटिल राडियस तक एध वाई कले रहे चुल्ला हम यहां से दोगों सिर्फ पाई कटे का इस वार क्यूंकि यह स्मॉलर केपिटल रर क्टेंगा नहीं तो कितना जाए यह यह से लेक्ट्रिक फिल्ड का एक्स्प्रेशन यहां से एलेक्रिक फिल्ट का एक्स्प्रेशन आ जाएगा ये कैपिटल आर इस्क्वाइर टू टाइम स्मॉल आर और ये डिवी बाई डिटी क्लिर रहे है थिका ना अचा अगर हम लोग एट दो सर्फेस सखे तो स्मॉल आर को और सर्फेसे दो पर जाएगा तो पॉंट धस्ट योस्फेसल आर इक्लकल का रगग तो at surface electric field कितना हो जाएगा small r के जाएगा capital रख देगा तो r r कट जाएगा तो r by 2 हो जाएगा और ये db by dk यहां से followed भाट ठीक है तीनो रेजन में मिल गया r less than r at the surface और greater than r inside at the surface और outside मिल गया अब इसको plot करो small r के respect में plot करो तो देखो एक मजदार graph आएगा भी ठीक है ना इसको प्लाट करते हैं ठीक है कुछ भी फालतू नहीं पढ़ा रहा है और इंटर्वी में पूछता है ठीक है ना सो चलो इसक्रीन सॉट ले लो ले लिए स्क्रीन सॉट ओक्या आगे बढ़ते हैं अब इसको प्लाट करते हैं ठीक है देखो इस्टातिक थ्फाउंडेशन इसका मजब्स मोट सी कने फृवांडेशन देंगी और आपको तकलिप नहीं होगा ठीक है ना फृवांडेशन देंगे उसके बाद आपको कोई हिँ तकलिप मौने अधिए फोलट नहीं है ठीक है तो थोड़ा सा फॉन्डीशन में भी तकलिफ हो सकता है थोड़ा पेसंस बनाए रखे थोड़ा लोग जाएगा फिर धरीधर सब साही हो जाएगा ठीक है यह इधर इलेक्टरिक फिल्ड यह धर डिस्टेंस आप ठीक है यह इंड़ोस्ट इले यहाँ थे , यहाँ पहर है इलक्ट्रिक फिल्ड डi decisyl परप्रपशनल टो और है इस रिजन में के लिए क्या था आउटसाइड के लिए था capital R square by 2R dby dt यहां पर देख सकते हो कि small R electric field small R के साथ 1 by R के इस तरह भेरी कर रहा है है रेक्टे मुलर है पर बोला और फिर surface पर क्या था कि इस R को capital R बना दो तो capital R by 2 dby dt और वही maximum होगा उससे यादा नहीं हो सकता है तो maximum कहां पर होगा R equal to R पे और उसका जो घेल होए कितना होगा बटा इस maximum electric field का तो हमनों निकाले थे R by 2 dby dt this is the maximum field ठीक है तो this is the graph क्लिर है सबको ओके तो अब यहां पर note करने वाला बात यह है conclusion यह है हाना कि conclusion क्या है कि electric field का आज तक तुम source क्या क्या जानता था बताओ तो class 12 में electric field का तुम source क्या जानता था आज ते class 12 में charge या तो positive या negative charge यही तुम जानता था लेकिन आज तुम्हें एक रोमांचक चीज पढ़ गया कि increasing या decreasing rate of change of magnetic field भी produce करता है electric field यह तुम नया सिख्या जबी हना इससे पले सिख्ये थी electric field plus minus q के charge के चलते होता है आज सिख्या प्लस माइनस dby by dt के चलते भी produce होता है तो this is the beauty this is the beauty ठीक है आज तक तुम जानता था कि point charge के current electric field produce होता है आज सिख्या कि time bearing magnetic field भी produce करता है कोई दिक्कत वाली बात होने नहीं चाहिए के लिए रहा है ना चलो इस्क्रीन सॉट लेलो आगे बढ़ते है यह खतम हो गया इंडूस्ट इलेक्टिक फिल्ड आप पढ़ेंगे इंडूस्ट माइनेटिक फिल्ड फिर आगे बढ़ते जाएगे ठीक है ना बस धैरी अब दिजे दो घंटे का क्लास फिर दिखेगा कैसे फट पड़ा आगे सब खतम हो जाएगा ठीक है ना थोरा एकदम मस्त आपको भी मजा आने लगेगा ठीक है तो नेक्स्ट है इंडूस्ट माइनेटिक फिल्ड देखो भेरियेबल इलेक्रिक फिल्ड क्या इंडूस्ट करता है माइनेटिक फिल्ड जैसे अभी उल्टा अभी थक क्या पड़े हम लोग कि भेरियेबल माइनेटिक फिल्ड प्रोडूसेस इलेक्रिक फिल्ड अब क्या पड़ेंगे भेरियेबल इलेक ठीस प्रोडीसे है एलेक्ट्रिक फेल्ल गठाटेब्लृ यह बोड़ है कि कि यह नोग है, कि कैसे है मेग्णा ह crafts प्रोडेस करता है ऐलेक्ट्रिक फेल्ल यह भी तो में लोग पड़ा है , क्या पड़े line integral e dot dl is equal to minus db by dt dot ds यह वेक्टर लगा तो हम भूल जाते हैं तो कोई बात नहीं भूल भी गया मतलब तुम समझे लेना वेक्टर में ही है तो यह अब हम लोग पढ़ चुके हैं इसी गस्ते हैं में एनलोजी लेंगे an equation an equation analogous an equation analogous to the above equation an equation analogous to the above equation for obtaining magnetic field can be written as can be written as इसी का analogous equation लिखेंगे देखो कैसे लिखेंगे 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 और यह क्या बन जाएगा और यह dot ds बन जाएगा ठीक है बसका लिए लेकिन इना equation dimensionally correct नहीं है dimensionally correct तभी होता है जब यहाँ पे एक factor multiply करते है me not into epsilon not जो one by c square के ब्रावर होता है और यह किसके ब्रावर है one by c square के ब्रावर है सबको मालूम इस चीज़ तो यहाँ पर इसले से multiply करते हैं dimensionally balance करने के लिए ठीक है तो this is the induced magnetic field expression आप इससे इसका भी तीन उरीजन पर निकाल सकते हैं हाना समझ पार है ना इसका भी हम लोगों इससे सेम ग्राप निकाल सकते हैं मतलब सेम चीज़ कल्कुलेट कर सकते हैं लेकिन अभी कल्कुलेट नहीं करेंगे इस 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 नोन एज इस इस नोन एज मैक्सवेल लॉज इस ने दिया था मैक्सवेल ने दिया था यह जो एनलोगस इक्वेशन को जो इसके एनलोगस इस इक्वेशन को किसने ड्राइब किया था मैक्सवेल ने किया था इसलिए इसको मैक्सवेल लॉब भी बोलते हैं ठीक है आ स्क्रिन स्वाट लो ले लिया चलो अब देखते हैं एक मज़ेदार बात इसी में भी इसी टॉपिक में चल रहा है इंडूस्ट माइनिटिक फिल्ट में भी यहां तक क्या आगे चल रहा है अब लिखो from M.P.E.R. सरकेटल लो भी नो from M.P.E.R. सरकेटल लो M.P.E.R. सरकेटल लोस हम लो जानते हैं सबको मालू में Line integral B.D.L. is equal to M.N. time I enclosed equation No.1 Connection current उसी को बोलते हैं ठेक न अब अभी हम लोग क्या पढ़ें यह तो equation 1 हो गया also अभी हम लोग क्या पढ़े Induced electric field का Line integral क्या पढ़े B dot DL is equal to अभी अभी पड़े याद करूँ क्या पड़े अभी अभी अम लोग पड़े B dot DL equal to B not epsilon not D by DT dot Ds equation 2 पड़े ना अच्छा इसको ऐसा भी दो लिख सक्ट है इधर असल में है क्या ये तो है D5 by DT क्या ये D5 by DT हाना इधर असल है क्या D5 by DT है समझ पाले हो ना D5 E by DT rate of change of electric flux ठेका ना क्योंकि phi E को ही तो लिखते है integral E dot Ds तो ये चीज़ यहाँ पर आ जाएगा D by DT रहा जाएगा क्लियर है सो इस पर confusion नहीं होना च्छे अब equation 1,2 को combine करो मतलब combining करो equation 1,2 को जोडो तो क्या मिलेगा B dot DL equal to minot I conduction plus minot epsilon not and D5 E by DT D5 E by DT या फिर ऐसे लिखलो कोई दिक्कत नहीं या फिर minot IC plus minot epsilon not integral D by dot E DT dot Ds ठीका ना ये equation आएगा सो भाया इस equation में तुम या पर देखो this is called Maxwell Ampere's law this is called Maxwell Ampere's law Maxwell Ampere's law why it is called Maxwell Ampere's law क्योंकि ये वाला किसका है ये Maxwell का है और ये contribution किसका है sorry ये Ampere का है और ये contribution Maxwell का है that's why it's called Maxwell Ampere's law and this is called modified Maxwell's equation क्योंकि इसमें modification क्या गया है Ampere's ने जो कहा था सिर्फ B dot DL equal to mean or time logic correct मसलब ये complete नहीं था ये complete magnetic field का equation नहीं था complete magnetic field का equation है ठीक है ना तो अब यहाँ पर एक बहुत सवारा term नहीं हम लोग define करेंगे फिलाल इसको क्या गाते है this is called Maxwell Ampere's law and यहाँ पर क्या है where B is the resultant magnetic field ये जो B है वो resultant magnetic field है caused by electric current as well as variable electric field ये B क्या है resultant magnetic field है B क्या है resultant magnetic field है किसके चलते है एक तो current के चलते देखो current डवला पार्ट के चलते भी generate हो रहा है और ये किसके चलते है variable electric field के चलते भी generate हो रहा है तो आज से तुम सिख गया इससे पहले आज तक conclusion यहां पर बिटा क्या है conclusion यही है not conclusion यही है कि आज तक तक तुम बी का source क्या जानता था magnetic field का source आज तक तुम क्या जानता था current जानता था conduction current के current बाहरा है तो magnetic field generate होगा our distance पर यह तो तुम पढ़ाता है आज तुम क्या सिख गया कि नहीं conduction current के साथ साथ changing magnetic field भी प्रोडूस करता है magnetic field तो यह चेंजिंग चाहे वो decrease कर रहा हो यह increase कर रहा है इसलिए हमने यह plus minus d by dt लिखा है तो यह increasing और decreasing मतलब increase कर रहा हो चाहें decrease उसको change तो बोलता है यह simple भासा में तो changing electric field also produces magnetic field यह बिटा तुमने सीखा इससे पले सीखा था कि charge के साथ साथ changing magnetic field भी electric field प्रोडूस करता है आज क्या सिखा कि current के साथ साथ changing electric field भी magnetic field प्रोडूस करता है क्लियर है कोई दिक्कत वाले बात नहीं है ठीक है ना चलो देखो थोड़ा और इसको अच्छा से क्या लिखेंगा अभी यहाँ पर एक point not करने वाला क्या है इसको देखो धंस देखो के से लिखेंगा अभी कि इसको current के formula इसने कोसिस कर रहे है बी डॉट डील एक्वल टू मी नॉट अगर हम लोग मी नॉट कॉमन ले ले तो इसको ic प्लस क्या बचेगा यहां सभी कॉमन आ जाएगा तो बचेगा एपसालन नॉट डी फाई इवाई डीटी ऐसे कुछ बचेगा ना हाँ मी नॉट क के साथ तुम किसको जोर सकते हो करेंट को ही जोर सकते हो dimensional analysis क्या बोलता है dimensional analysis बोलता है करेंट के साथ यहां पर displacement होता कुछ नहीं है displacement word को मतलब miss word है यहाँ पर किसी तरह का को displacement नहीं होता है करेंड के साथ ठीक है ना बसको एक miss word है ठीक है इसको ध्यान रखना तो यह नहीं ख्याला आगया कि कुछ displacement हो रहा है एसको बोलते है आईडी क्या बोलते हैं इसको आईडी तो दिवह सोट फ्रम में लोग लीख दिए और यहांपर ऑईडी क्या है बिटा किसके बराबर है अच्छेन नॉट डिफाइवडी को पूट की हम लोग हाना या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं अफ्साइल नौट डिफा करेंट this is called displacement current this id is non-hpeter displacement current बहुत important है बहुत important है तुम्हारा भी हमने सिलिबस में बताया था ना displacement current पढ़ना है and Maxwell's law पढ़ना है तो Maxwell यह वाला है this is called Maxwell law and this is called displacement current and this is Mpers Maxwell तो आपको यह पढ़ना था तुसके लिए तो induced magnetic फिल पढ़ना पढ़ता है ना हमने पुदा थेवरी बता दिया clear है चलो अब आपको सारा चीज फर्मुला थे अटलिस्ट याद रखना ही है exam के लिए मजा आया ना this is couched by variable और यह displacement current वाला जो उटार में हो किसके चलते आ रहा है variable electric field के चलते आ रहा है एक्जाम में पूछ लिए अगर इसस theoretical basic question तब तुम मारी दोगे ठीक है ना समझ रहे हो theory समझ रहे हो ना हाँ यह theory समझ रहे है चलिए screenshot लिजे यहां तर जल्दी से screenshot लिजे ले लिया सबने screenshot ओके चलो screenshot ले लिया तो आगे बढ़ते हैं आगे बढ़े हैं ओके तो एक सवाल है अभी जैसे हम लोग इलेक्टिक फिल्ड वाल में सवाल किया थे नो इससे एक सवाल है एक्जाम्पल है क्या एक्जाम्पल है find the expression for induced magnetic field in between the plates वो पे charging capacitor मालो कोई charging capacitor है मालो कोई बैटरी से चार्ज हो रहा है हा ना तो इनके और मालो इस जो charging capacitor दोनों सिमिलर है दोनों का रेडियस कैपडल आ रहा है तो इनके between में यहां पे यहां पे आपको क्या निकलना है induced magnetic field इस इस region पे अब यह इंडूस निकलना है अपको ठीक है ना वी इंडूस निकलना है किस किस काम के लिए आर लेस देनार और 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 थड़ तो अर्टमेटिक निकल जाएगा पूर रर एक्वल टु आर तो निकाल लोगे ना आप निकाल लोगे चार्जिंग क्यापिसिटर है सर घिचला सबते अब इस पेसे स्पेको अलग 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 अ किया होता है फार्म लात यह आपको मालू मैं ब.dl is equal to me not epsilon not d e by dt dot d e हम लोग सर्फेस एरिया को d s लिए है न कई बुक में d e भी दिखता है कई बुक में do by do e b dot t भी दिखता है d के जगा तो उसे कोई चिंता करने वाले बात है नहीं तो इसको तो आप निकाली लोगे आप निकाल लोगे ना अच्छा हाँ आपको एक मज़़ार बात बता जता है कि जब भी जब भी स्प्रिकल सिमेट्री होगा तो यह होला जो dot product है b और dl के बीच में angle 0 होता है 0 degree तो यह सिर्फ क्या दे देगा b दे देगा और dl क्या दे देगा मालो आर लेस देन आर का केस है ना तो डेफिनेटली जो भी हमारा गोसियन सर्फेस होगा उसका एरिया देगा 2 पाई आर मी नॉट epsilon नॉट डोई बाई डोटी बहार आ जाएगा मतलब डी बाई डी टी बहार आ जाएगा बचेगा क्या डी एस क्या बचेगा डी एस यहाँ पी एलेक्टरीक फिल और सर्फेस हेरिया के भी बिचका इंटेग्लल 0 होता है मतलब एंगल 0 टीग्री होता है तो डर्ट प्रोडक्ट यहाँ पी पोजिटीव हो जाता है एलेक्रिक फिल्ड वाला केस में मैंनेटिक वला में 180 होता है ठीक है ना समझ पा रहे हो और डी एस डी एस क्या है यहाँ पर डी एस पाई आर इसक्वार हो जाएगा हम लोग देखे थे अभी आर लेस देन आर का केस हो तो यह जो एरिया होगा जिसके तुरू फ्लक्स पार होगा वो पाई आर स्क्वार ले और सेट्ल को मौना करेंटिक फिल्ड के चलते क्योंकि इस रीजन में ना करेंट नहीं है यहीः तो फिर से दोनुवलप हो जाएगा तो इस रीजन में इलेक्रिक फिल्ड डिवलप हो जाएगा जो समय के साथ चेंज होगा अब ही सवाल लाया तो घीर दीर ना प्लेट में चार्ज जमा होगा जी बैटरी लागानेगा इना प्लेट में धीर दीर चार्ज होगा तो पहले कम चार्ज था फिर ragd यूप इस रिजन का लेक्टीक फिल बढ़ेगा घंडेगा ईस रिजन में उसके चलते एक magnetic field produce होगा नेकिन इसी बात को लोग पहले Maxwell का equation देने से पहले verify नहीं कर पा रहे थे क्यों नहीं लोग ऐसा समझ रहे थे खाली करेंट वाला समझ रहे थे न कि करेंटी मेंटी फिल प्रोडेटा है तो बुलाई इस बीच में खाली इसके सब्सक्राइब कहां से आयेगा हम लोग पूचता है इंट्रोव्य में पूचता है कि displacement करेंट का लोचा क्या था रुक ऐस charge of parallel plate capacitor उसके बीच में इस region में electric field डेवलप होगा वो भी समय के साथ घटेगा पड़ेगा charging, discharging के case में तो changing electric field produces magnetic field that's why, clear है, okay so r less than r का case में है, b निकल लोगे b कितना आ जाएगा, देखो, काट उट के आ जाएगा r by 2, mi not, epsilon not, do e by, do t clear है, r greater than case करोगे r greater than r का case करोगे, तो वहाँ पे आ जाएगा b surface imperial loop का length 2 pi r, mi not, epsilon not, d by dt रहेगा और इस बार pi capital r के square होगा, क्योंकि maximum flux नहीं तक मिल सकता है कितनों बड़ा imperial loop तुम लेलो, maximum flux capital r तक ही मिल सकता है ठीक है ना, क्योंकि वहीं तक electric field change हो रहा है electric field तो इस parallel plate capacitor से बाहर थोड़ों change हो रहा है, electric field इससे बाहर थोड़ों generate हो रहा है क्योंकि चार्ज तो यहीं तक ना accumulate हो रहा है, समझ रहा है ना, इसलिए यहीं तक maximum magnetic field मिल सकता है उससे बाहर नहीं मिल सकता है, तो पाई से पाई गया, यह B का expression आएगा, B not epsilon not, capital r square by smaller, d by dt and also 2 ठीक है, और third case, for r equal to r, put कर दो है, small r के जागा, capital r, magnetic field कितना हो जाएगा, भाईया यह जाएगा, यह जाएगा, r by 2, d by dt, बस सब कुछ भेलू खले दिया हो था, ठीक है, ना, put चुगा है, पुच चुगा है, ठीक है, तो हमेसा एक general r greater than r के लिए निकाल लो, उसके बाद, r equal to 4 r बोले, 2 r बोले, जेस्ट में 2 r, 1.5 r, यह सब के लिए calculate करवाया है, ठीक है, तो पहले r greater than r के लिए general निकाल लो, फिर small r के जगा, put कर दो, जहाँ के लिए निकाल लो है, ठीक है, ना, समझ पा रहे हो, तो यह general r greater than r का formula है, अगर याद है तुमको, तुम भी small r के जग से constant है, ना, वो change नहीं होगा, जेस्ट में सब question इस induced electric field और magnetic field जो के calculate करवाया है, जेस्ट में पूछा जा चुका है, ठीक है, अभी previous यह लगा लेना, देख लेना, ठीक है, यह फिर हम खुद करवा देंगे, खुद तुम करो तो ज्यादा बैदतर है, ठीक है, इसका भी graph कै इंडूस्ट magnetic field का अगर तुम बात करेगा, उसका mod और R के साथ, तो यह लिए देख लो, इसे सेम जी से electric field था, यहाँ पर maximum होगा, surface पे, हाना, और यहाँ पर magnetic field, directly proportional होगा, और इधर क्या होगा, inversely proportional होगा, देख लो, less than पे, directly proportional होगा, greater than पे, inversely proportional होगा, और surface पे, this value is the maximum, maximum value is the, me not, epsilon not, capital R by 2, and D by dt, this is the maximum value, at R equal to R, this is what, clear है, कोई रिकत वाली बात, नहीं है सर, नहीं है ना, चलिए, ले लिए जे स्क्रिंस वाट, और यह induced magnetic field में होगा, समाप्त होगा, इसके बाद हम लोग जाएंगे, कहाँ पर जाएंगे, Maxwell field equation में जाएंगे, कहाँ पर जाएंगे, Maxwell field equation में जाएंगे, और बहुत जल्द हम लोगा Maxwell field equation खतम होने वाला है, किलर है ना, चलो, स्क्रिंस वाट ले लो, ले लिया सबने स्क्रिंस वाट, ओके, चलो, नेक्स्ट एक सवाल है, सवाल यह है कि, so that the displacement current between the plates, एक question है, so that the displacement current between the plates of a charging capacitor, of a charging capacitor, is equal to, is equal to the conduction current in the circuit, is equal to the conduction current in the circuit, यह बहुत यही फैमस लोचा था, लोग बोला, so करो कि जो conduction और displacement current है, वो दोनों सेम है, बतला भी जो बता रहे है था ना, charging capacitor वाला, हाँ, हाँ, बता रहे था सर, इसमें हम आपको क्या बोले, कि सर्केट में क्या बारा है, conduction current, और यह बीच में तुमको electric field के चलते हैं, क्या मिला, displacement current, तो तुमको प्रूब कर रहा है कि यह जो current है, और यह जो current है, सेम है, क्योंकि यह displacement current यदर conduction current का का काम कर रहा है, ठीक है, ना, पर्फाश्मेंट पर्मोला क्वें, तो बहुत आशान है, अटी का फर्मला लेखो displacement करेंट का, हा न, तो displacement करेंट का फर्मूला क्या होता है, we know that displacement current is me not, no, not me not, epsilon not d phi e by dt, यह ओता है न, हाँ श्री ही होता है, epsilon not d by dt, सभी है एलजक्ट्रीक फ्लेक्स लिए और यहाँ पर इड़िए और M कितना होता है इनके बीज में होता है सिग्मा यह अटो और यह एरिया भी कोंस्टेंट के बाहर से अर अन्दरोल अचाड़ चाणगा क्वधिए क्या पर इंट एरिया हों यह क्या बचा बचेन रहें और यह सरकीट का ना लोचा स्वल्ब हो गया ना चार्जिंग केशिटर का लोचा स्वल्ब हो गया displacement करेंट इसका मतलब जो Maxwell ने टर्म दिया था MPR के साथ जो Maxwell ने टर्म दिया वो सही है यानि modified Maxwell equation सही है यानि जो resultant magnetic field अगे बढ़ते हैं अब आते हैं हम लोग नया टॉपिक पे जिस्ट का that is Maxwell's field equation अब आते हैं क्या क्या है Maxwell's field equation अब आते हैं क्या-क्या equations है वो सब को देखते हैं ठीक है ना screenshot ले लिया यह सब से जितना अभी तक till this question जितना बिटा concept पड़ाए ना बहुते important है खुब सारे भर-भर के previous year में सवाल आयो है maximum सवाल इस पोर्शन से आते हैं और इसके बाद एक पोर्शन से electromagnetic energy and density and momentum and pointing vector है ना electromagnetic waves का वो एक important topic जैस्ट का वहां से भी लोग खुब भर-भर के intensity intensity से सवाल देता है ठीक है ना तो दो लोग का एकदम प्यारा topic है और एक screen depth वाला conducting electromagnetic waves in conducting medium and all ठीक है नेकिन important सभी है important तो सभी है चलो आपको कुछ भी छोड़ना नहीं है बहुत मजा आ रहा होगा आपको आगे अभी और मजा आने वाला है बहुत छुटा सा सिलेबस से आपको extra जो पढ़ना है बहुत मतलब बड़ा नहीं पढ़ना है बस मेरे साथ बने रहो आपको मजा आएगा ठीक है ना चलो next जो है that is Maxwell's field equation ठीक है ना नहीं आपको next क्या पढ़ना है Maxwell's field equations Maxwell's field equation Maxwell's field equation ठीक है ना तो Maxwell ने क्या किया था अब field equation Maxwell का नाम कहा है आ रहा है इना चेक क्या था ही चेक अल एक्वेशन पोर टाइम डिपेंडेंट एंड बी मैक्सवेल का इतना ही कंट्रिविशन था कि time dependent electric or magnetic field के लिए सारा equation को चेक किया था इसलिए सब equation को Maxwell के नाम से जानते है Maxwell field equation है ना तो बस इसका इतना ही कंट्रिविशन है जैसे हम लोग गौस लोग फ्राडेज लोग यह सब करेंड वाला समझ रहे हो ना तो फिर हाँ ठीक है आप मोडिफाइड तो पस यह वही काम किया था कि time bearing electric magnetic field के लिए सारा जो पाले इलेक्ट्रो और माइनेट्रो इस्टेटिक में तुम equation गोस लो वगरा इसा फ्राडेज लो पड़े तो ना एम्पियर लो वगरा उस पे क्या क्या कि खले time bearing वाला concept लगा कि देखा कि क्या equation time अगर bearing electric या magnetic field हो मतलब dependent electric के magnetic field हो तो भी क्या equation सही होल्ड कर रहा है कि कुछ कुछ ने काचने के जो रहत है तो देखा कि तीन वो जो equation है ना वो एकदम ठीक ठाक है time bearing के साथ भी चोंथा वोला जो था ने एम्पियर सर्कीटर लो जिसको modified किया भी हम लोग उठ्वड़ा गाड़ बर था उसको ठीक ठाक करना पड़ा ठोक ठाक के displacement करेंट वोला concept लगा के ठीक है ना के लिए रहा है तीन वो एकदम चका चक ठाक ठाक के ठीक कर दिये ठीक है बस इसका इत estratics है वो बहस्तितत है में लेकिन आप हम लोग एक बार पढ़ लेंगे की कोन किसका लो है फिर finally 4 पढ़ेंगे उत चारो का चारो अलग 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 नाम से नहीं जानेंगे अलग अदमी ने दिया है लेकिन अभी एक भर पढ़ा दे रहेए उसके बाद फाइनले उस 4 बड अगर तुम लिखना चाहेगा इसको यह तो यह लिखता है डिफरेंशिल फॉर्म लिखना चाहेगा तो तुम यह लिखता है डिफरेंशिल फॉर्म लिखना चाहेगा तो यह क्या इंटिग्रल फॉर्म है और यह क्या है डिफरेंशिल फॉर्म है लिखना उसमें भी बहुत लोग इसको प्रिफर करते हैं बहुत बुक इसको प्रिफर करता है तुम लोगो सब को मालूम है इलेक्ट्र स्टेटिंग पढ़ा होगा डिस्प्लेस्पेंट वेक्टर होता है अप्सालें इंटुई दूजार उन्नीस में तो एक सवाल भी आया था एलेक्ट्रिक फिल्ड दिया था अप्सालें नॉट से मल्टिफ्लाय करके डी निकालने बुला था ठीक है तो चलो यह गौस लोईन इलेक्ट्र स्टेटिक के लिए रहा है इसको ठोंक ठाक के देखा है ठीक था ठीक है ना समझपार है हो ओके उसे हाला कि इसका जो फॉर्मूला होता है यहाँ पे पोलराइशन भेक्टर भी यहाँ पे एड होता है अभी हम लोग अगर नॉन पोलर आने का में समझबा है ना मिरा बात हाँ इनगे इसका डिस्प्रेश्म टोटल फरमूला है लेकिन पोलाराईशन अपसेंट होगर पोलोराईशन जीरो तो यह पोलरायसन है कुछ और मत समझ लेना अगर जीरो तो फिर यह सटिस्पाय होगा ठीक है फिर यह स्पे और यह जो हता है निफ फ्री चार्ज देंसिटी होता है एक इन्दूट्स चार्ज देंसिटी तुम्हों मालूम हो पढ़ाएं थे हम एलेक्ट्रों मतलब क्लास्ट करवाए थे एक पेड कोर्स करवाए थे वो कितना होता है , गालों मेलें तुम लो को हाँ मालू होगा जो रोव टो कि यहां पर श्त झाल नहिए और फिरी चार्ज Pre muss सित्षी energy जितलब फेस्ट मेक्ट मांट मेक्टर उक्षिन जयादा करते ignored इंटीरल कौन को आलाक इंटेस्गरल याबया प्रिफर किरें कोई बात नहीं आप साथ को गॉस्र दैबर्जनस त्योर में मैंगे श्री चाने सब आता है तुम है लूसरोगें differential form क्या होगा divergence theorem लगाओ gauss divergence theorem लगाओगे तो divergence of b is equal to 0 यह जाएगा न यहाँ से लगाओगे gauss divergence theorem तो surface integral का volume integral में convert कर देगा तो surface integral का volume integral b है vector तो divergence of b dv equal to 0 integral पूरा integral 0 नहीं हो सकता है arbitrary है तो उसका अंदर का term divergence of b 0 हो जाएगा है तो यह differential form है यह differential form है और यह integral form है किसका gauss line magneto static का और this is called Maxwell second equation Maxwell second equation this is Maxwell first equation this is Maxwell second equation ज्यादा तरह मुप prefer किसको करते है बटा differential form को आला कि दुनों similar एक से दुसरे में जा सकते है prefer ज्यादा क्या करते है differential form लिखना आसान होता है ठीके न पतत लंगा थजिए बश्यादा मुपDYए फस्ट्जा मुप जैगा रहादा ज्यादा मुपषवर